Hey everyone, how are you? I hope everyone is doing fine. Last video में मैंने आपको कहा था कि आपको इस वेबसाइट के सेक्शन में जो ओरिजिनल वेबसाइट है हमारी, जिसको हम बना रहे हैं, ओके, और जो ये वेबसाइट है जो हम आधी बना चुके हैं, इन दोनों में एक डिफरेंस है। आई होप आपने देखा होगा कि क्या डिफरेंस है और आपको पता लग गया होगा क्या डिफरेंस है। ओके, तो जिन लोगों को नहीं पता लगा मैं बता देता हूँ क्या डिफरेंस है। देखिए, जो वेबसाइट है, जो हमारी बनी हुई वेबसाइट है, इसमें यहाँ पे Box Shadow है रो रो के पास, ठीक है। आप देख सकते हैं, इस रो पे ध्यान दीजिए, रोज पे ध्यान दीजिए, आपको रो थोड़ी उठी हुई दिखेंगी अपनी स्क्रीन से। ओके, तो यहाँ पे रो Box Shadow मैंने दी हुई है, ओके, और यहाँ पे Box Shadow नहीं है। तो अभी बात करेंगे Box Shadow की और देखते हैं Box Shadow हम कैसे देंगे। ओके, चलिए देखते हैं। तो Box Shadow मुझे कहाँ पे देनी है? रो पे देनी है, ठीक है, ये रो क्लास पे देनी है, ठीक है, क्योंकि आ, क्योंकि इस रो के पास और इस रो के पास दोनों के पास क्या है, एक क्लास है रो। ओके, तो रो क्लास है, तो यहाँ पे मैं Box Shadow दूंगा। ओके, Box Shadow, और Box Shadow में सबसे पहले मैं लिखता हूँ हॉरिजॉन्टल ऑफसेट और फिर वर्टिकल ऑफसेट, और फिर यहाँ पे मैं लिखूँगा कितना ब्लर देना है मुझे ट्वेंटी पिक्सल्स का, स्प्रेड कितना देना है ज़ीरो पिक्सल्स का, और कलर क्या देना है, फॉर एग्जांपल मुझे कलर देना है इसका ए ए ए। ओके, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे Box Shadow आ चुकी है और यहाँ पे भी Box Shadow है, बट आपको अभी थोड़ा सा डिफरेंस लग रहा होगा। डिफरेंस क्या है मैं अभी बताता हूँ। देखिए, अगर आपको डिफरेंस नहीं दिख रहा तो कोई बात नहीं, बहुत कम डिफरेंस है, मैं बताता हूँ क्या डिफरेंस है। ये जो आप Box Shadow देख रहे हैं यहाँ पे, इसमें मैंने हॉरिजॉन्टल ऑफसेट और वर्टिकल ऑफसेट सेट किया। मतलब ये जो Box Shadow है आपको टॉप और लेफ्ट में देखने को नहीं मिल रही, ये आपको बॉटम और राइट में देखने को मिल रही है, ठीक है, दोनों के दोनों रोज पे। बट यहाँ पे जो Box Shadow है वो थोड़ी थोड़ी चारों तरफ है। ओके, ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि यहाँ पे मैंने हॉरिजॉन्टल ऑफसेट फाइव पिक्सल्स का और वर्टिकल ऑफसेट फाइव पिक्सल्स का दिया है। ओके, तो मैं क्या करूँगा, इसको ज़ीरो पिक्सल्स कर देता हूँ और इसको भी ज़ीरो पिक्सल्स कर देता हूँ। अभी देखना, अभी ये Box Shadow बिल्कुल इस जैसी Box Shadow बन चुकी है। ओके ओके, तो Box Shadow तो बन चुकी है। अब यहाँ पे अब मैं आपको थोड़ा बताता हूँ डिज़ाइनिंग के बारे में, यूआई डिज़ाइनिंग के बारे में। तो यहाँ पे देखिए, अगर मैं यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैं इस Box Shadow को थोड़ा ऐसा करूँ कि वो दिखे कि हाँ Box Shadow दिखी लगा रखी है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कलर करता हूँ ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। ओके, तो देख सकते हैं Box Shadow तो आ चुकी है, बट ये देखने में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही। ओके, तो आपको Box Shadow इस तरह से देनी है कि आप Box Shadow दे भी दो और पता भी ना लगे कि आपने यहाँ पे Box Shadow दी हुई है। ओके, और ये रूल हर जगह अप्लाई होता है आपके रियल लाइफ में भी। फॉर एग्जांपल अगर आप अपनी फ़ोटो पे फ़िल्टर इस तरह से लगाओगे कि दूसरों को पता लगे फ़िल्टर लगाया हुआ है तो आपकी फ़ोटो बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी। बट अगर आप फ़िल्टर इतना लगाओगे कि दूसरों को पता ना लगे फ़िल्टर लगाया हुआ है और आपकी फ़ोटो भी एनहांस हो जाए तो अच्छी लगेगी। ओके, तो यहाँ पे आपको करना क्या है, Box Shadow इतनी देनी है कि बस आपको यहाँ पे पता ना लगे Box Shadow दी हुई है। ओके, तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, फिर से A A A, okay okay all right. और यहाँ पे एक चीज़ और मैं बताना चाहता हूँ आपको, देखिए यहाँ पे मैंने कलर जान के लाइट लिया है। ओके, और मैं आपको दूसरे डेवलपर्स की प्रेफरेंसेस भी बता देता हूँ। यहाँ पे कुछ डेवलपर्स यहाँ पे क्या करना पसंद करते हैं, इसको यहाँ पे ब्लैक Box Shadow लेंगे जो कि अभी अच्छी नहीं लग रही, और यहाँ पे इसकी जो ओपेसिटी है उसको कम कर देते हैं। देखिए वो क्या करते हैं, देखिए यहाँ पे देखिए ये है ना, आप इसकी ओपेसिटी को यहाँ से देखिए, अगर आप इसको होवर करेंगे अपने कलर को, ठीक है, आप देखेंगे यहाँ पे ओपेसिटी को यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं क्या करूँगा इसकी, फॉर एग्जांपल अगर मैं इसकी ओपेसिटी को थोड़ा कम कर दूँ, देखिए ओपेसिटी को मैं सिर्फ इतना रहने दूँ, फॉर एग्जांपल 0.3, ओके, तो अभी भी ये मेरी Box Shadow देखने में ठीक लग, लग रही है। ठीक है, अगर मैं इसकी ओपेसिटी को लाइक अभी 0.3 है, अगर मैं इसकी ओपेसिटी को बढ़ा दूंगा तो अभी देखने में अच्छा नहीं लगेगा। ओके, तो मैं इसकी ओपेसिटी को थोड़ा 0.34 के आसपास ही लेके आ जाता हूँ। Okay, for example 0.4 for example देखते हैं, you can experiment with different values. Okay, तो 0.4 भी यहाँ पे सही लग रही है। ओके, तो ये था Box Shadow. आप Box Shadow कैसे दे सकते हैं। ओके, तो मैं यहाँ पे दोबारा से ज़ीरो पॉइंट, अराउंड 0.3 कर दे रहा हूँ। ओके, ऑलराइट, अभी हमारा ये वाला सेक्शन ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है, मगर यहाँ पे हमने एक चीज़ नहीं कही थी जो हमने यहाँ पे की थी। ओके, यहाँ पे नेविगेशन बार में की थी बट यहाँ पे नहीं की। तो आप में से कई लोगों ने सोची होगी वो बात, तो मैं बताता हूँ क्या। देखिए यहाँ पे ये मेरी एक रो है, ठीक है, मैं इसको HTML में दिखाता हूँ, ये HTML में ये रो है, ठीक है। अब इस रो में क्या था मेरे पास, एक था मेरे पास रो में था इमेज बॉक्स थी और एक था टेक्स्ट बॉक्स। देखिए हमने इसको फ्लोट किया था, ओके, हमने क्या किया था, इसको फ्लोट किया था, मगर यहाँ पे फ्लोट करने के बाद हमने, हम जानते हैं फ्लोट करने के बाद क्या होता है। फ्लोट करने के बाद जो हमारे पेरेंट एलिमेंट है उसकी हाइट ख़त्म हो जाती है, बट यहाँ पे ऐसा नहीं हुआ था। ऐसा क्यों नहीं हुआ था? क्योंकि जो पेरेंट एलिमेंट है, हमारा पेरेंट एलिमेंट कौन था, ये रो, ठीक है। हमने रो को ऑलरेडी हाइट सेट की हुई थी 350 पिक्सल्स की। ओके, अगर आपको अ, नहीं पता लग रहा तो मैं बताता हूँ, यहाँ पे हाइट सेट की हुई थी पेरेंट एलिमेंट की, ठीक है। हमने फ्लोट किसको किया था, हमने इमेज बॉक्स और टेक्स्ट बॉक्स को फ्लोट किया था, और इमेज और टेक्स्ट बॉक्स को फ्लोट करने के बाद जनरली क्या होता है, जो हमारा पेरेंट एलिमेंट है, फॉर एग्जांपल ये रो हमारी पेरेंट एलिमेंट थी, इसका, इसकी हाइट ज़ीरो कर देता है जो फ्लोटिंग एलिमेंट्स होते हैं जो। ओके, तो इस बार ऐसा क्यों नहीं हो रहा था, इसलिए नहीं होता क्योंकि यहाँ पे, यहाँ पे हमने हाइट कर दी थी सेट। ओके, ऑल राइट, तो ये था। बट मगर आ, मैं यहाँ पे फिर भी फ्लोट्स को क्लियर करूँगा, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, डॉट रो आफ्टर और कंटेंट ओके तो यहाँ पे मैंने फ्लोट क्लियर कर दिए। अगर फॉर एग्जांपल आगे चल के मुझे इसकी लाइक अगर मैं रिस्पॉन्सिव बनाने की कोशिश करूँगा, मुझे इसकी हाइट ऑटो करनी पड़े और इसको थोड़ा चेंज करना पड़े तो बाद में प्रॉब्लम ना हो, इसलिए मैंने यहाँ पे इसकी जो रो रो थी उसके बाद मैंने यहाँ पे फ्लोट क्लियर कर दिया ओके एंड बस इतना था गाइस ये सेक्शन। आई होप आपको समझ में आ चुका होगा कि हमने इस सेक्शन को कैसे बनाया। Thank you so much guys for watching this video.